दोस्तों, Asia Cup 2023 के Super 4 का पांचवा मैच आज श्रीलंका बनाम पाकिस्तान के बीच खेला गया और इस मैच में श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराकर Points Table में दूसरे नंबर के साथ साथ Asia Cup 2023 के फाइनल में क्वालिफाई कर लिए, जबकि पाकिस्तान को Points Table में काफ़ी बड़ा नुकसान हो चुका है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ कौन से स्थान पर है और कौन सी वो टीम है जो Asia Cup 2023 के फाइनल में क्वालिफाई कर लिया, किस टीम को फाइनल में पहुंचने के लिए कितने मैच और जीतने होंगे, मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है देने वाला हूं। तो दोस्तों, वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Points Table में सबसे आखिरी यानी चौथे स्थान पर है बांग्लादेश। साकिब उल हसन की कप्तानी वाली टीम बांग्लादेश से चौथे स्थान पर बनी हुई है। इस टीम ने अब तक दो मैच खेले और इस टीम को इन दोनों मैचों में जो है हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल जीरो पॉइंट है, तो ये बांग्लादेश का जो नेट रन रेट है माइनस में काफी खराब माइनस जीरो पॉइंट सेवन फोर nine है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलना है और वो मैच कल यानी 15 सितंबर को इंडिया के खिलाफ रहने वाला है। अगर ये मैच बांग्लादेश जीत भी जाती है तो भी Asia Cup 2023 के फाइनल में नहीं पहुंच पाएगी। बांग्लादेश Asia Cup 2023 के फाइनल से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है, जबकि Points Table में तीसरे स्थान पर है आज का मैच हारने वाली टीम पाकिस्तान। बाबर आजम की कप्तानी वाली टीम पाकिस्तान को आज के मैच में श्रीलंका ने हरा दिया, जहां पाकिस्तान अब तक अपने तीन मैच खेल चुकी है और इन तीन मैचों में से दो मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि मात्र एक मैच में इस टीम को जीत मिली है और इस टीम के पास टोटल दो पॉइंट है। तो ये पाकिस्तान का जो नेट रन रेट है माइनस में काफी ज्यादा खराब है और पाकिस्तान जो है Asia Cup 2023 के फाइनल से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। अब इस टीम के कोई भी चांस नहीं है फाइनल में जगह बनाने के। Points Table में दूसरे स्थान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली टीम श्रीलंका। श्रीलंका ने आज के मैच में पाकिस्तान को हराया, जहां श्रीलंका अब तक टोटल तीन मैच खेल चुकी है और इन तीन मैचों में से दो मैच में जीत हासिल की है, जबकि मात्र एक मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है, तो वहीं श्रीलंका का जो नेट रन रेट है थोड़ा बेहतरीन है और श्रीलंका Asia Cup के फाइनल में ऑफिशियली क्वालिफाई कर लिए, पूरी तरह से कंफर्म हो चुके हैं। अभी इस टीम का फाइनल मैच इंडिया के साथ रहने वाला है, जबकि Points Table में पहले नंबर पर बनी हुई है इंडिया। इंडिया ने Asia Cup 2023 के Super 4 में अब तक का दो मैच खेली है और इस टीम को इन दो के दोनों मैच में जो है जीत मिली है। जहां इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है, तो इस इंडिया का जो नेट रन रेट है प्लस में काफी ज्यादा अच्छा है, प्लस 2.690 इस टीम का नेट रन रेट है, जो कि सभी टीमों से काफी ज्यादा बेहतर है। अभी इंडिया को एक मैच और खेलना है बांग्लादेश के साथ और ये मुकाबला 15 सितंबर को रहने वाला है। और अगर ये मैच इंडिया जीत जाती है तो फाइनल के साथ साथ Points Table में भी पहले नंबर पर फिनिश करेगी। तो दोस्तों ये रहा Asia Cup 2023 का नया Points Table, जो कि Super 4 के पांचवें मैच पाकिस्तान बनाम श्रीलंका के बाद का है। तो आपको क्या लगता है Asia Cup 2023 का फाइनल मैच इंडिया या फिर श्रीलंका कौन सी टीम जीतेगी? कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.